मैं आपको आज एक छोटा सा कहानी सुनाता हूँ इस कहानी के माध्यम साब को समझ में आएगा कि जीवन कैसे आगे बढ़ता है एक दिन एक नदी ने अकड़ते हुए कुएं से पूछा तेरी क्या अवकात है तुझे पता है कहा मैं नदी और कहा तू बेचारा छोटा सा कुवा कुवा हाथ जोड़कर बोला बहन जी जी क्या कहती हो भटका और ठहराव में कुस्तो फर्क होता ही है फर्क इतना ही है कि तू प्यासे के पास जाती है और प्यासा मेरे पास आता है तुम उपर से नीचे की ओर जाती हो इसलिए खार ही हो जाती हो और मैं नीचे से उपर की ओर आता हूँ इसलिए मीठा हो जाता हूँ और लोगों का प्यास उजाता हूँ तुम्हारी पानी कोई नहीं पीता और मेरा पानी हर कोई पीता है विश्वास और घमंड में बहुत कम फर्क होता है दोस्तों विश्वास और घमंड में बहुत कम फर्क होता है मैं कर सकता हूँ यह मेरा विश्वास है सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ यह मेरा घमंड है विश्वास के हमें जरुवत है घमंड की नहीं क्योंकि आगे बढ़ने के लिए घमंड नहीं विश्वास चाहिए एक कागज का अखवार हूँ मैं एक कागज का अखवार हूँ मैं आउकात भी क्या है मेरी मगर शहर में आग लगाने के लिए काफिय हूँ आदमी दो तरह से बदलता है या तो खुद बदल जाए या समय उसे बदल देगी पिस सुन लिजे आदमी दो तरह से बदलता है या तो खुद बदल जाए या समय उसे बदल देता है लेकिन कड़वा सच है मेरे यार खुद बदल गए तो जिन्देगी जन्नत हो जाएगी और समय ने बदल दिया तो जिन्देगी नर्ग हो जाएगी अगर समय ने बदला तो जिन्देगी नर्ग हो जाएगी और अगर खुद से बदल गए तो जिन्देगी वर्ग हो जाएगी लोग तब भी तंग करेंगे जब तेरे पास कुछ नहीं होगा लोग तब भी तंग करेंगे जब तेरे पास कुछ नहीं होगा और तब भी तंग करेंगे जब तुम सफन हो जाओगे छोडेंगे तुमको कभी नहीं बस यारे काम करना, पीछे मत हटना लोगी पीछे हट गए तुम किसी काम के नहीं रहोगे और लोग यही चाहते हैं कि तुम पीछे हट जाओ चलता रहूंगा पतपर चलने में माहिर बन जाओंगा या तो मंजिल मिल जाएगी या अच्छा मुसाफिर बन जाओंगा खोल दे पंक मेरे खोल दे पंक मेरे कहता है परिंदा अभी यार उडान बाकी है खोल दे पंक मेरे कहता है परिंदा अभी यार उडान बाकी है जमी नहीं है मंजिल मेरी अभी तो पूरा आसमान बाकी है जमी नहीं है मंजिल मेरी अभी तो पूरा आसमान बाकी है लहरों की खामोशी को चमंदर की बेवसी ना समझ लहरों की बेवकामों सीको चमंदर की बेवसी ना समझ ए नादान जितनी गहराई अंदर है बहार उतना तुफान बाकी है आखों में मंजिले थी गिरे और संभलते रहे आखों में मंजिले थी गिरे और संभलते रहे आंधियों में क्या तम था? चिराग हवा में भी जलते रहे जो मुस्कुरा रहा है ध्यान से सुनना जो मुस्कुरा रहा है उसे दर्दने पाला होगा जो मुस्कुरा रहा है उसे दर्द ने पाला होगा जो चल रहा है उसके पाउं में च्छाला होगा बिना संघर्ष के इंसान चमक नहीं सकता जो जलेगा उसी दिये में तू जाला होगा जो जलेगा उसी दिये में तू जाला होगा बदल जाओ वक्त के साथ बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो मजबूरियों को मत कोसो हर हाल में चलना सीखो यही जीवन का नाम है यूँ जमीन पर बैठ कर क्यों आसमान देखता है यूँ जमीन पर बैठ कर क्यों आसमान देखता है पंखो को खोल जमाना सिर्फ उडान देखता है यूँ जमीन पर बैठ कर क्यों आसमान देखता है पंखो को खोल जमाना सिर्फ उडान देखता है युही नहीं मिलती राही को मंजिल एक जुनून सा दिल में जगाना होता है पूछा चुन्या से कैसे बनाया आशियाना बोली फरने पड़ती है उडान बार बार इनका तिनका भी उठाना पड़ता है युही नहीं मिलती राही को मंजिल एक जुनून सा दिल में जगाना होता है पूछा चुन्या से कैसे बनाया आशियाना बोली तिनका तिनका उठाना पड़ता है और भरनी पड़ती हो डान बार बार वक्त आपका है चाहो तो सोना बना लो चाहो तो सोने में गुजार दो बुरा करने का विचार आए तो कल पर टालो और अच्छा करने का विचार आए तो आज ही कर टालो आधी जिन्दगी गुजारदी हमने पढ़ते पढ़ते और सिखा क्या एक दूसरे को नीचा दिखाना ना किसी के अभाव में जियो ना किसी के प्रभाव में जियो ना किसी के अभाव में जियो ना किसी के प्रभाव में जियो वहीं आपको तोड़कर हराने की कोशिस करते हैं वही आपको तोड़ कर धराने की कोशिस करते हैं उपर वाला मौज में आये तो सर्ताज बना देता है और जरा से नजर फिर ले तो महताज बना देता है कभी मैं अपने हाथों के लकीरों में ना उल्चा कभी मैं अपने हाथों के लकीरों में ना उल्चा क्योंकि मुझे पता था कि किस्मत का लिखा भी बदला जा सकता है जिन्दगी जीने के दो तरीके मेरे दोस्त आपने इंगलिस क्लास किया आपके लाइफ में चमतकारी घटना घट रही होगी लाइफ आपका बदल रहा होगा आप मेरे क्लास कर रहे हो आउनलाइन हो या आफलाइन है क्रांतिकारी इंगलिस एप डाउनलोड भी किया होगा जिन्दगी जीने के दो तरीके एक तो जो पसंद है उसे हासिल करो और दूसरा जो हासिल है उसे पसंद करना सीख लो सारी दुनिया कहती है हार मान लो लेकिन दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिस कर तुझ जरूर तुझ जरूर सफल हो सकता है थैंक यूर्स आप बूडे आप समने देखा इसको सूना इसको और बारेकी से अपने जहन में इसको बिठाना है और आप ये बढ़ने का प्रयास करना है ये सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है थैंक यूर्मच गोर्ड ब्लेस यूर्स आप